Kannauj की गुरसहायगंज कोतवाली क्षेत्र में एक बारह वर्षीय बदहवास हालत में डाक बंगला गेस्ट हाउस को पीछे पड़ी मिली और बालिका के साथ दुष्कर्म कर फेंके जाने की आशंका जताई जा रही है। सूचना पर पहुंची पुलिस ने बालिका को अस्पताल में भर्ती कराया। खुद चौकी इंचार्ज घायल मासूम को गोद में उठाकर भागते हुए दिखे। हालत में सुधार होता ना देख डॉक्टरों ने कानपुर रेफर किया था, जहां दो दिनों से उसका उपचार किया जा रहा है। बता दें कि गुरसहायगंज मासूम रविवार की दोपहर मिट्टी की गुल्लक लेने बाजार गई थी और जब बालिका शाम तक घर वापस नहीं लौटी तो परिजनों ने बेटी की खोजबीन की और परिजन खोजबीन कर रहे थे कि उन्हें जानकारी हुई कि बच्ची खून से लथपथ बदहवास हालत में डाक बंगला गेस्ट हाउस के पीछे पड़ी है। बालिका का उपचार कानपुर स्थित हैलेट में किया जा रहा है। उसके सिर पर गंभीर चोटें आई हैं। वहीं पांच डॉक्टरों का पैनल भी बनाया जाएगा जो कि उसका परीक्षण करेगा।
साढ़े बारह बजे मिट्टी की गोलक लेने के लिए गई थी वो, हैं गोलक लेने गई, उसको लेने के गोलक के लिए बाजार में, और गोलक लेके वो जो है वहाँ से पता नहीं उसके साढ़े बारह के बाद में फिर उसका नहीं पता लगा।
क्या नाम है बच्चे बच्ची का?
अक्सा नाम है, अक्सा।
क्या सूचना मिली थी बच्चे, क्या सूचना मिली आपको? क्या बता रहे हैं लोग उसकी ब्लीडिंग है, उसके साथ चेहरे पर चोट है?
अरे मुझे लोकेशन नहीं मिली, मैंने सिटी इंचार्ज साहब पांडे साहब को फोन लगाया कि हमने एक बच्ची गायब हो गई, मेरे मामा की बेटी, तो उन्होंने फोन उठाया कि एक बच्ची यहाँ है, उसकी चोट लगी हुई है, उसको हॉस्पिटल ले गए, लेकिन ये नहीं समझा, हम सारे हॉस्पिटल ढूंढ आए, तीन चार हॉस्पिटल, लेकिन वो इस साइड में चले गए थे अमन में।
अब बच्ची कहाँ है आपको पता है?
अब इस टाइम में नहीं, अभी बता रहे हैं कि Manoj sir Pandey sir city incharge जो हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंत। आप हमें Insta, ट्विटर और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारी आईडी है at the rate J M D news flash.